नमस्कार स्वागते आपका इवनिंग रिपोर्ट में आपके साथ मैं हूरेरू कैलाश इवनिंग रिपोर्ट में आज हम बात करेंगे अनिल्विज के और चक निरिक्षण की जियान लगातार और चक निरिक्षण कर रही है अनिल्विज सूबे की कई जगों का दौरा कर रह निलंबन की गाच जानिल्विज का ये एक्षन अवतार जो की आज अमबाला चामनी में दिखाए दिया जहां पर पूट एंड सप्लाई विभाग का और चक निरिक्षण करने पहुंचे अनिल्विज दसल इस विभाग के खलाफ लंबे समय से शिकार्टे मिल रही थी यहां जब उन्होंने आज़क निरिक्षण किया तो ड्यूटी से नदारत तीन अधिकारियों को उन्होंने सस्पेंड करने के आदेश दिये यहां पर चौकिदार के अलावा कोई भी अधिकारी या कर्मचारी मौजूद नहीं था जैसे ही अनिल्विज विभाग के दफ्तर पहुंचे नजारा देकर वो खुद भी दंग रह गये हैरान रह गये इसके बाद केबिनेट मंत्री ने इस दफ्तर का सारा रिकॉर्ड हाजरी रेजिस्टर स्टॉक रेजिस्टर को अच्छे से चेक किया जिसमें पाया कि कुछ अधिकारी और कर्मचारी हाजरी लगाने के बाद भी ड्यूटी से गायम मिले यानि सिर्फ आजरी लगाई और चले गए अनिलविज के चापे के बाद भी फूड एंड सप्लाई विभाग का कोई भी अधिकारी वहाँ नहीं पहुचा इसके बाद अंबाला स्टीम मौके पर पहुची जिसके बाद अनिलविज ने स्टीम को फूड एंड सप्लाई विभाग के इंस्पेक्टर पृत्वी चन इंस्पेक्टर अनिल कुमार एफसो अनिल शर्मा को सस्पेंड करने की आदेश दिये और इस पूरे मामले की जाज का रिपोर्ट 15 दिन में सौपने को भी कहा गया है और इतना ही नहीं इस दौरान अनिलविज की बात करें तो उन्होंने बीपियल राशन कार्ड बनाने की तमाम प्रक्रियाएं भी चकी जिसमें उन्हें खासी कम्या मिली अनिलविज ने आलगबग 15,000 जाली राशन कार्ड बना जाने की आश्रंका भी जताई साथ ही उन्होंने बीपियल कार्ड धारकों को बाते गए प्लोट्स में भी हेरा फेरी की अश्रंका जताई है जिसके लिए अनिलविज ने राशन कार्ड प्रिंटर के खलाब भी जार्च की आदेश दिये और कहा कि जांच के बाद इस मामले में जो भी दोशी पाया जाएगा उसे बक्षा नहीं जाएगा तो अनिलविज का ये एक्शन अवतार और अब उस साफ़तोर पर दिखाई दे रहा है हाला कि एरानी की बात यह थी कि जब मंत्री महदय वहाँ पर मौजूद थे उस चापे के बाद भी कोई अधिकारी या करमचारी वहाँ पर नहीं पहुचा और उसके बाद पहुची स्टीम जिनको त्वरित कारवाई करने के आदेश अनिलविज की तरफ से दिये गए पर लगाता आ रहे हैं मंत्री महोदय अनिलविज लगाता रहे हैं अचक निलिक्षण कर रहे हैं हर उस जगह का वो जैसा ले रहे हैं जहां पर उन्हें शकायते या खामिया मिल रही हैं विभाग में कोई अधिकारी उस वक्त मौझूद नहीं था सिर्फ चौकिदार राशन से लेकर कह सकते हैं कि प्रिशासन तक मंत्री जी की नजर है बीपेल ला काड में भी उन्होंने कई खामिया पकड़ी इसके लावा जो प्लॉट्स बाते गए बीपेल परिवारों को उन्हें भी उनको खामिया नजर आई हैं और ऐसे में जो एक्शन की गाज है वो उन्हें कुछ अधिकारियों पर भी गिराई है कॉंग्रेस नित्या खजान सिंग इस वक्त माई साथ फोल लाइन पर जोड़ रहा है खजान सिंग जी बहुत स्वागत है आपका हरियाडा न्यूज में खजान सिंग जी बहुत सक्रियता दिखाई जा रही है इस वक्त बीजेपी के तमाम मंत्रियों की तरफ से अनिलविच की बात करते हैं और चक निरिक्षों लगातार कर रहे हैं और दना दन on the spot फैसले ले रहे हैं तीर अधिकारियों को उन्होंने अंबाला च्छामनी में ह सब्सक्राइब पर इस हुए हैं तो इनको जनादेश मिला पार्टिसन ता पार्टिक अप्रियों को वह जो भी जनादेश इनको मिला उसके मुताबिक मैं समझता हूं इनको फर्स्ट इंप्रेसर वेरी वेरी पूर रोट प्तूदी एक्सपेक्टेशन ओव ती हरियाना की क्योंकि यह जो इनका पहला सबसे बड़ा जो मुद्धा है किसान यह हमारे किसान डॉमिनिटिंग पर देश है और किसान सारे सडकों पर हैं पूरा किसान वर्ड मानिय परदान मंत्री जब यहां हर्यानम आए थे और मानिय मुक्यमंत्री जी ने शपत लिदी करनाल में तो किसानें खानगें और का सब्सक्राइब जो यह करने जुरे पर द्राम करे यह जो आपकी नजरों कर यह जो आचक निरिक्षण है उसका भी कोई फायदा नहीं होगा यह भी एक दिखावा है आपकी नजरों में खजासिंग जी जो उन्होंने मैनिफेस्टो दिया था पबली के सामने जो उन्होंने सपना दिखाया था जो उनको आप रोकना चाहेंगे यहांपर ब्रेश ओन जी बहुत स्वागत है आपका जी शुक्रीया बनेचा जी बात अनिलविच की हो रही है जो ओचक निरिक्षन कर रहा है एक्शन अवतार लगातार उनका और फैसला उन्तों स्पोट किया जा रहा है अंबाला छामनी पहुचे हैं और वहाँ पर तीन अधिकारियों कोनों ने सस्पेंड कर दिया है सरकार पूरी गती में दिखाई दे रही है सब को इसका स्वागत करना चाहिए और कॉंग्रेस के मित्रों को इससे परिशान होने के बजाए इस बात की तारीफ करनी चाहिए कि अगर कहीं कोई काम में अपने कोता ही बरत रहा है तो स्वेम मिनिस्टर चलके मंत्री चलके उनको उस चीज़ का निरिक्षन कर रहे है बिरेंद्र जी लेकिन सवाल ये है आपने का कि सब को स्वागत करना चाहिए लेकिन कॉंग्रेस नेता खजान सिंग ये कह रहे है कि ये सिर्फ दिखावा है फोटो खिचवाने की पॉलिसी है मुझे ये लगता है कि कॉंग्रेस के पास अभी हाल कि कुछ कहने के लिए नहीं है तो उनका यही कहना बनता है और वो कहते रहें वो हमारे कामका जो निगाया रखे हमें अच्छा लगता है परंतु थोड़ा सैयम से निशकर्शों पर पहुंचे ये दिखावा नहीं है ये सरकार है जो एक्षन में नजर आती है और अगर इनको विश्वास नहीं हो रहा तो स्वयम भी आ जाया करें जब हमारे मंत्री निरिक्षन पर आते हैं अगर दिखावा लग रहा है तो आए चले लगता भी संपर्ख नहीं हो पाया खजान सिंग जी से इसका जवाब ले लेते हैं खजान सिंग जी साब तोर पर बिरिंद चौहान ये कह रहे हैं कि अगर दिखावा लग रहा है सरकार की कोई भी कवायर तो कम से कम एक प्रतनिदी होने के नाते जरता का हिताशी होने के नाते मौके पर आभी कभी पहुंच जाएं मौजूद रहे हैं और देखें वो दिखावा कर रहे हैं या फिर का हैं और यह जारू लेकर दिखाव सफाई होनी रही है इनके जो दफ्तर हमारे जो सहकारी का रहे हैं उसमें भी जिसमें एक महीना होगा है कुड़े के डेर लगे हुए हैं और मच्छ पैदा हो गए हैं तले गवाई चिर्की जाती थी और इस विज़ें में खासकर लेकिन यहां गंदगी के कार्ण बीमारी फैल रहा है उसके पानी पीने के पानी में कवाई नहीं करें तो बिल्कुल जवाब लेते हैं जहां तक जहां तक जहां तक खजान सिंग जी की बातचीत का जो मतलब है वह यह निकल कर सामने आ रहा है कि ऑचक निरिक्षवड करना बिल्कुल जवाब लगा-चक निरिक्षवड करना या निलंवर्ण की कारवाई करना एक मंत्री के हाथ में होता लेकिन जो बुणियादी समस्याई है उनकी तरफ सरकार का ध्यान नहीं है बनिजबत ज़शन भूच निरिक्षवड करने के क्या ज़ने में निक्षिक हो जा परिशान होने के बजाए और इसको आपको अगर यह लगता है कि हमारा सफाई अभियान के वो केवल पोटो पॉर्चुनिटी है तो जरह कॉंग्रेस के नेता कॉंग्रेस के कारेकरता आजकल उनके पास और काम है भी नहीं वो भी जरह उतरे समाज में सफाई करने तरसल समस्चा कुछ और हो रही है कि जो ये सफाई अभियान हमने शुरू किया है हम तो ये कह रहे है कि केवल गली महले की सफाई का अभियान नहीं है ये सरकारी तंदर की सफाई का अभियान भी है निकम्य नकारा जो लोग है जो काम काम नहीं हो रहा हैं और जहां कहीं सरकार काम वहाँ तो ऑ युद्धी ते नहीं करता ने जरा आए तो तो सही उन फ़ानों पर आप बी जरा कुछ काम करते नज़र आए बिरंचुहां जी अब सब्सक्राप अब बिलको सफाय वियान से इतर जरा अनिलविच के एक्शन अवतार की भी बात कर लेते हैं अनिल्विजी जब आप पहुंचे अंबाला छामनी फूरेंट सप्लाई विभाग में चौन सब आपको जानकर वहां पर हैरानी होगी कि कोई भी अधिकारी और करमचारी वहां पर मौजूद नहीं था सिर्फ चौकिदार था और हैरा के उपर जो चाबुक चलाना है वो चला रही है अनिल्विजी लेकिन अभी भी लंबा समय लगेगा उस पूराने धरे में बदलाब के लिए आपको लगता है इस पर मुझे ये कहना है कि बरसों बरसों से जो सभाव कुछ लोगों का काम न करने का बना हुआ है काम से बचने का बना हुआ है उस उस काम को बदलने में कुछ समय तो लगेगा और आप दिक़्िए अनिल्विजी की जहां तक बात है कमसे कम उनके बारे में ये दावे के साथ कहा जा सकता है कि वो दिखावे के लिए कहीं कुछ नहीं कर रहे हैं निरंतर पांचों बरस चलने का काम है निकम्मे नाकारा और कामचोर लोग जहां कहीं भी हैं किसी भी दंतर में किसी दिवस्ता में हैं उनके खिलाब निरंतर पैरेदारी करने का काम सब को करना चाहिए और फिर कहना हूं मैं ये वला अनिल्विज क्यों है, रिपाश के लोग क्यों नहीं है, सारे समाज को इस तरह के लोगों के खिलाब जो अपनी ज्यूती में कोधाही बरगता है उनके खिलाब, हम सब को उठ् तरकार को भी, तफ्ताधारी दल को भी और प्रतिपक्ष को भी आईये सब मिलकर के दवस्ता को ठीक करें बिलकुल बिलकुल जान साब इस वक्त हमाय साथ इनेलो के प्रदेश प्रवक्ता निशान सिंग जी भी जूट चुके उनसे भी प्रतिक्रिया ले ले लेते हैं निशान सिंग जी बहुत स्वागत है आपका रियाडा नियूस में जी शुकर ले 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 लिए अनिल विच जी का एक्शन अवतार साफ तोर पर निजर आ रहा है लगातार आउचक निरिक्षण कर रहे हैं अमबाला चामनी पहुंचे हैं और वहां पर करमचारी और अधिकारी जो कहर हाजर थे उनके खिलाप अंदर स्पॉर्ट फैसला लिया गया उनको निलंबित किया गया सस्पेंट किया गया कैसा लग रहा है अनिल विच का एक्शन अवतार कि अधिक्षण कर रहे हैं और आपनी जिम्मेवारियों को प्रॉपर निभाने का था आम तर्फिया और जिस दिन से वो वजीर बढ़ें उसी दिन से इनको एक्शन चज़ रहा है लेकर मैं एक फ़जाओ दूना कि उनको सिर्फ आमबारा नहीं वो हर्याना के वजीर हैं पूरे हर्याना में जा करके मैं जो हेल्थ डिवार्ड में उनका है उसमें कि स्क्रीके की खामिया है लोगों में काम करने बंग शुलता आएगी तो मान के चलें पूरे हर्याना में उनको जाना चाहूंगी जैसा कि बिरेंदर चुहान जी ने भी ये कहा कि क्यूं सिर्फ अनिलवेज जो बहुत सारी शिकायते हैं या जो बहुत सारी बुन्यादी जो समस्याई हैं उसको आप विरोध की राजनीती और विरोध करने के लिए जो विरोध हो रहा है तो आपको लगता है कि आपको लगता है कि आपको लगता है कि यह सिर्फ और चक ने रिक्षाड है और कुछ समय बाद खुद बंतरी जी यह तमाम बाते बूल जाएंगे और जो समस्या है वजयस की तैस्स बनी रहेंगे आपको लगता है यह तो इनका अपने नेटा इनके परवक्ता ही यह बात कह रहे हैं अब बाकी दिखावा करते होंगे यह नहीं कर रहे हैं दिखावा बिरेंच वान जी जवाब देना चाहेंगे आप बिल्कुल देना चाहूंगे जिए तो जवाब है आपके आपके तमाम आरुपों का जवाब दे रहे हैं परेंच वहां जी पहली बात यह कहीं नहीं कहांगे टेवर ने रिजेक्शन में हैं मैंने खजान सिंग जी को कुछ और नहीं मिल रहा है तो मेरे शब्दों को तोड़ परोड़ के मुझे घेरने के चक्षर में यहां जी यह आरोब तो नेता मीडिया वालों पर लगाते हैं जी पता हैं मैंने जो बात कहीं अल्विज एक्शन में है और वो निरंतर रहेंगे आपने कहा कि वह दो दिन में चार दिन में रुप जाएंगे मेरा यह कहना पाट के पांट ताल आप देखिएगा आनिल विच इसी तरह एक्षन में इसी मोड में रहेंगे और चीजें और रिवस्ता ठीक होगी आप गुर्गाओं के अस्पटाल की आप बात करते हैं गुर्गणाओं के अस्पटाल की अगर ये दुर्गती पिछले दस दिन में इस सरकार के कारेकाल में आप दस दिन में आप हमसे करांती की अपिक्षा करते हैं आप 65 साल में कुछ नहीं कर पाए और हमसे दस दिन में आप ये आमूल चूल परिवर्टन की अपिक्षा कर रहे हैं मैंने तो ये कहा है ये बिल्कुल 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 बिल्क किसान के सवाल पर हम लोग मंडियों में नहीं गए यह तो खजान सिंग जी को नियाने कहां से सपना आ गया हम लोग हमारे मंत्री निरंबर किसान के साथ खड़े हुए हैं अगर इनको किसान की इतनी चंता होती अक्तूबर के पहले सुक्ता में धान आनी शुरू गए ती हर्याना की मंडियों में और अगर यह चिंसित होते तो यह भ्रम नहीं फैलाते कि एक्सपोर्ट बंद हो गया है धान का ब्रह आन किसान कर सब्सक्राइब की मंडियों में इक्सपोर्ट बंद होने का ब्रहरम वैराकर थी ओर हमने कमां सभालते ही निकती है ब्रहर इमस्ब्रे गणाया है धब चल्कोर के पकी प्रतिक्रिया अगे भी लेते जारी रहेगे, आप तीनों ही लाइन पर बने रहे हैं, बहुत जाल हम लोट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बार के हरित क्षेत्र सिरसा में, विश्विस्तरिये शिक्षा की खास पहचान, MTK International School, Cambridge University London से चुड़े सिरसा के, इस पहले रेसिदेंशल कम टे बोरिंग स्कूल के डिरेक्टर है, Cambridge Exams के आखिलन करता Mr. Lawrence Frey, विश्विस्तरिये शिक्षा की साथ, MTK स्कूल में है Air Condition Campus, और दूसरी आधोनिक जरूरी सुविथाएं, पुस्तकों से परिपूर्ण Library और एक Spacious Cafeteria, जिसमें बच्चों के लिए मिलेगा Healthy खाना, MTK International School की विश्विस्तरिये खेल एवं अन्ने सुविथाएं, आपके बच्चों का स्वास्ते एवं चहों मुखे विकास सुनिश्चित करती हैं, तारकेश्वरम धाम के नस्दीक, रानिया रोड सिरसा में, अधिक जानकारी के लिए संपर्थ करें, 9,2,5,4,1,3,6,6,4,2,4,3,4,4,4,4,5 या लोगन करें, www.mdkinternationalschool.com MTK International School, Nurturing Your Future Today! Largest Campus More than 1800 students Well-equipped Workshops and Labs Advanced courses More than 30 PhD holder and experienced faculties For more information, log on our website Contact us for admission Arne University, bringing ambition in life Bracky Bar, अपका स्वागत है, Evening Report में बात कर रहे हैं, अनिल्वेज के एक्शन अवदार की लगातार रोचक ने रिक्शन कर रहे हैं, अनिल्वेज हाना की इस पर खास मेमान मेमारे साथ जुड़े हैं, खजान सिंग हमारे साथ कॉंगरेस के तरफ से, जिनको ये पूरी कवाय दिखावा लग रही है, वहीं बिरेन चोहान में साथ लगातार जुड़े हुए हैं, जो ये कहरे हैं किसकी सराला होनी चाहिए, खजान सिंग जी, आपकी पैस आना चाहूंगी, बिरेन चोहान जी ने ये कहा है, कि जिस तरह की कमियां आप इशारा कर रहे हैं, जिनको कमिय पताना जाओंगा भाई विरिंदर चोहान जी को मैं 15 दिन की कारगुजारी की बात कर रहा हूं, पहले सरकार का सिस्टम ठीक रहा है, होस्पिटल में और किसी किसम की लापरवाई नहीं है, सफाई वरस्ता की बात है, तो सभाई तो रोजाना चीना, ये तो है दिका आज कर आज की बात करना कर रहा है, मतलब आपका ये कहना है, ये कहना है कि 15 दिन का ये कारिकाल है, सरकार का उस कारिकाल में कांप करने वाली अधिकारीयों का सोषड किया रहा है? एन अधिकारियों का सोषर किया जा रहा है आप उससे सहमत है आप ये कह रहा है कि तीक है किuję इस पर जबाब ये लेते हैं बिरेंच चौहान जी उत्पीडन किया जा रहा है ऐसे करमचारियों का जो काम करते हैं ना तो तंखा में बनुत्री हो रही है पंद्रा दिन के अंतराल में आप लोगो ने अधिकारियों का जंकर शूश्र किया है आपको नहीं लगता कि ये हास्ञासपत बयान है बिल्कुल जो लोग काम नहीं कर रहे या काम पर नहीं पाए जा रहे अगर उनके खिलाब कोई कारवाई हो रही हैं अनुशासनात्मक कारवाई हो रही है तो कॉंग्रेस के हमारे मित्र जो हैं इसको शोशन बता रहे हैं शोशन ये है या ये हर्याना की जन्ता का दस साथ से शोशन कर रहे थे लापरवाही को बढ़ा के, कामचोरी को बढ़ा के, ऐसे लोगों को सर्रक्षन देखे ये विपक्ष में रहे के भी कामचोरों के सर्रक्षत क्यों बनना चाहते हैं इनको हर्याना की जन्ता को बताना चाहिए, कि इनको क्या परेशानी है अगर कामचोरों के छिलाथ कर कही कारवाई हो रही है ठीक, लेकिन जोहान जी, एक, एक, सवाल मेरा यह है यह सवाल खर जायस भी मैना जाएगा खजार सिंग जी ने प्रशन उठाया कि साफ सफाई अभियान का या ओचक निरिक्षण का क्या एक ही दिन मुकरर है क्या इस तरह की जो कवायद है वो आगे भी ऐसे सुचारू रहे कि जबात की क्या गैरंटी है कि इस तरह की जो गतिव प्रथा है वो उसमें सुधार होना चाहिए आप आपकी बात में आपका प्रशन ही गैरवाजिव है इस मामले में कम से कम अभी सरकार को अस्टु में आये हुए कितरे दिन हुए और कितरे दिन वो गायब हो गए कहां गायब हो गई है इस तरह की जो एक प्रथा लंबे अर हैं कि दर्शकों की सुभिधा के लिए भी जो श्रेस्ट काम करेंगी वो जो सारी काम है वो एक दिन करने के नही है सतत करने के हस किरने आप कल्पना करें आप एक दिन स्नान कर लें और उसके बाद तीन दिन नहीं नहाएंगे तो क्या गुजारा हो जाएगा बिल्कुल और यही प्रशन तो उठाया भी गया नहीं यही और मैं उत्तर दे रहा हूं स्वच्चता हो, चाहे दफ्तर जाने का काम हो चाहे अपने ग्यूटी को काइदे का काम हो यह एक दिन का कम नहीं है, निरंतता का कम है अमारा कि वाम सब्सक्राँ में निरंतता से करेंगे जैसे हर दिन आप प्रश करते हैं, जैसे हर दिन आप अपने घ़र में शट न लगाएं, तो जाले लग जाएंगे, गंदगी कठा हो जाएगी, ठीक ऐसे ही सरकारी तंद्र को दुरूस्त रखें के लिए, हर दिन फैरेदारी करनी पड़ेगी, यह सरकार करेगी, और इसमें क पच्चा में भाग लेने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और खजान सिंग जे भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तो निर्विज का ये एक्शन अवतार, जिसकी उमीद आप सरकार के तमाम आला मंतरियों से भी लगाए जा रही है, कि इसी तरह का और चक न कि उमीद बहुत आप ऑत कर दोनह कि अ